हमने जो यहाँ पे संगठन तैयार किया है, पच्चीस हजार कार्यकर्ताओं का संगठन, इतने कार्यकर्ताओं की फौज हमारे साथ है जो ये, और इसका भय जो है वह प्रशासन में है। तो प्रशासन तभी काम करता है जब जानता है कि नेता के साथ जनता है। सबसे अहम मुद्दा जो इस क्षेत्र का है कि दोनों के दोनों, एक तो पहले से आलोक मेहता जी बाहरी थे और जो दूसरे उम्मीदवार हैं एनडीए के, वो भी बाहरी उम्मीदवार भेज दिए गए। लोग बोलते हैं कि अरे ये टक्कर में है, वो टक्कर में है, कोई टक्कर में नहीं है। हम जो है बहुत आगे हैं और बहुत ही भारी बहुमत से जीत रहे हैं। बस मेरा एक ही सवाल है, क्या भारतीय जनता पार्टी के पास एक भी उम्मीदवार नहीं? एक से एक यहाँ पे दुर्गा बाबू यहाँ पे हैं, यहाँ समंत कुमार चौधरी हैं, बहुत सारे यहाँ पे उम्मीदवार हैं, upendra kushwaha यहाँ पे उम्मीदवार थे, लेकिन उसके बाद भी इन लोगों को नहीं दिया गया, एक बाहर से थोपा गया। हर हालत में लोग यहाँ पार्टी से ऊपर उठकर और जाति से ऊपर उठकर हमें वोट कर रहे हैं।
आज हमारे साथ एक महत्वपूर्ण व्यक्तित्व हैं दलसिंह सराय के। इनका नाम है, नाम के मोहताज तो है नहीं, इनका नाम है Prashant Kumar Pankaj जी। जैसा कि आप जानते हैं कि स्वर्गीय रामलखन महतो जी के सुपुत्र हुए और उनका एक भारतीय राजनीति में या कहें बिहार की राजनीति में एक प्रमुख योगदान रहा था और उजियारपुर की धरती पर उन्होंने बहुत सारा काम किया। तो उनके बाद वो तो अब गुजर गए, वो रहे नहीं, तो उनके बाद उनकी विरासत को किस तरह से Prashant Kumar Pankaj जी संभाल पाएंगे, क्योंकि जिम्मेदारी बहुत बड़ी है इनके सामने। जो दो प्रतिद्वंदी हैं, एनडीए से शील कुमार राय जी हैं और आलोक कुमार मेहता जी हैं राष्ट्रीय जनता दल से, जो काफ़ी अनुभवी हैं, वो लोग ऑलरेडी विधायक रह चुके हैं। तो क्षेत्र के विकास में उनका क्या योगदान रहा है और ये क्या कर सकते हैं क्षेत्र के लिए, तो इनसे जानेंगे। युवा भी हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद प्रशांत जी हमारे चैनल में। तो क्या कहना चाहेंगे दलसिंह सराय के बारे में, क्या लगता है आपको उजियारपुर का जो अभी त्रिकोणीय संघर्ष कहा जा सकता है, तो इसमें क्या रहेगा आपका?
बहुत बहुत धन्यवाद। पहले आपको मैं आपको बताऊं कि हमारे पिताजी काफ़ी का, काम किए यहाँ पे और काफ़ी प्रभाव था क्षेत्र में। उनका काम करने का एक तरीका था, जब प्रशांत, प्रशासन पे वो धमक के साथ काम करते थे। और पिछले उनके गुजर जाने के बाद, पिछले साल भर से जब वो बीमार थे, उनके गुजरने के बाद लगातार हम क्षेत्र में काम कर रहे हैं, लोगों के बीच में हैं, हर पंचायत हर टोला में हम जाने का काम किए हैं। जब कोरोना काल था, कोरोना काल में जब एक कार्यकर्ता और एक नेता जब घर से निकल नहीं रहे थे, घर के अंदर दुबके हुए थे, उस समय फर्स्ट लॉकडाउन के अगले दिन से ही लगातार हम लोगों के बीच में हैं, लोगों के सुख में दुख में साथ हैं। कोई दिखने वाला नहीं था और लोग की आवाज़ थी कि भाई यहाँ पे जो हमने विधायक को जिताया तो एक बार जो जीत के गए हैं दोबारा लौट के नहीं आए। फ़ोन कर रिंग बजता रहता है लेकिन फ़ोन उठाते नहीं है, अगर फ़ोन उठाते हैं तो काम नहीं हो पाता है। ये हाल है हमारे क्षेत्र का। हम लोग हम लोगों से वादा करते हैं, आप हमें एक बार मौका दीजिए, जो हमारे बाबूजी जिस धमक से काम करते थे, उससे भी ज़्यादा धमक के साथ हम यहाँ प्रशासन चलाएंगे। यहाँ के एक एक लोग कार्यकर्ता हमारे जब प्रशासन के पास जाएंगे, एसडीओ के पास जाएं, डीएसपी के पास जाएं, सीओ के पास जाएं, वो काम करने के लिए मजबूर होंगे। वो काम इसलिए नहीं करते हैं, जानते हैं कि यहाँ के जो भी हमारे जनप्रतिनिधि हैं उनके साथ जनता नहीं है। हमें विश्वास है, हमने जो यहाँ पे संगठन तैयार किया है, पच्चीस हज़ार कार्यकर्ताओं का संगठन, इतने कार्यकर्ताओं की फौज हमारे साथ है, जो ये और इसका भय जो है वह प्रशासन में है। तो प्रशासन तभी काम करता है जब जानता है कि नेता के साथ जनता है, हमारे साथ जनता है। आप हमें आशीर्वाद दीजिए, हमको एक मौका दीजिए, पूरी ताकत से हम प्रशासन चलाएंगे और यहाँ की एक एक समस्या का हम निराकरण करेंगे।
क्या लगता है आपको कि आलोक कुमार मेहता एमपी भी रहे, दो बार विधायक भी चुने गए उजियारपुर से, और जब भी वो आते हैं तो जनता वन साइडेड होकर उनको वोट करती है, तो क्या लगता है कि इस बार भी वन साइडेड होकर उनको वोट करेगी या फिर नए प्रतिभागियों को भी मौका मिलना चाहिए क्षेत्र के विकास को देखते हुए?
यही तो मैं बता रहा हूँ, वो लोग एमपी बने, विधायक बने, लेकिन फिर कभी जनता को दर्शन नहीं दिए। यही पूरा पूरे क्षेत्र में जन आक्रोश है और एक तो जन आक्रोश है ही, और पिछले साल भर से जो हमने जनता के बीच में रह के काम किया है, तो जनता दोनों को कंपेयर कर रही है। और सबसे अहम मुद्दा जो इस क्षेत्र का है कि दोनों के दोनों, एक तो पहले से आलोक मेहता जी बाहरी थे और जो दूसरे उम्मीदवार हैं एनडीए के, वो भी बाहरी उम्मीदवार भेज दिए गए, तो ज़बरदस्त जन आक्रोश है। और मैं इस क्षेत्र का बेटा हूँ, लोगों को हमको विश्वास है, क्योंकि हम लोगों के बीच में रहते हैं, जनता जनार्दन के बीच में रहते हैं। कोई गलती भी करेंगे तो जनता जो है हमें सजा दे सकती है, लेकिन वो दोनों बारी उसको सजा नहीं दे सकती है। यही तुलना है हम दोनों के बीच में। और हमारा जो धमक के साथ काम करने का जो तरीका है न, वो दोनों जो हैं वो काम नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए हमें पूरा विश्वास है कि जनता का समर्थन मिलेगा और निश्चित रूप से हम अपार बहुमत से हम जीतेंगे, क्योंकि दोनों हमारी टक्कर में कहीं पे भी नहीं है। लोग बोलते हैं कि अरे ये टक्कर में है, वो टक्कर में है, कोई टक्कर में नहीं है। हम जो है बहुत आगे हैं और बहुत ही भारी बहुमत से जीत रहे हैं।
जैसे क्या लगता है आपको कि जब सिंबल मिलना शुरू हुआ था, पार्टियां अपना प्रतिनिधि चुनना शुरू किया था पार्टियों ने, तो उस समय शील कुमार राय जी कहीं नहीं थे, अचानक से शील कुमार राय जी को लाया गया, तो इसके पीछे क्या लगता है कि कुछ जातिवादी समीकरण है या कुछ है इसमें?
यही तो विडम्बना है, राजनीति की विडम्बना है। अब यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी में एक से एक वरिष्ठ कार्यकर्ता थे, सभी लोग का हम सम्मान भी करते हैं और हमेशा सम्मान करते रहे हैं। कोई भी एक यहाँ के कार्यकर्ता को नहीं मिला भारतीय जनता पार्टी को, जो एक बाहरी उम्मीदवार, वो भी दूसरे दल के उम्मीदवार, उनको ला करके टिकट दिया गया। मैं जातिवाद पे कुछ मैं बोलना नहीं चाहता हूँ, बस मेरा एक ही सवाल है, क्या भारतीय जनता पार्टी के पास एक भी उम्मीदवार नहीं? एक से एक यहाँ पे दुर्गा बाबू यहाँ पे हैं, यहाँ समंत कुमार चौधरी हैं, बहुत सारे यहाँ पे उम्मीदवार हैं, upendra kushwaha यहाँ पे उम्मीदवार थे, लेकिन उसके बाद भी इन लोगों को नहीं दिया गया, एक बाहर से थोपा गया।
पूरे भारतीय जनता पार्टी और एनडीए में ज़बरदस्त जनाक्रोश है और आप विश्वास मानिए, जितनी भी जनता यहाँ की है इसका बदला लेगी और सारे के सारे वोट हमें देने जा रही है।
आप तो युवा हैं, पहली बार राजनीति में आए हैं, आप राजनीतिक एक कहते हैं कि भविष्य की तलाश कर रहे हैं और तमाम पार्टियों से होकर के आप आए हैं, तो आपको क्या लगता है कि जिस तरह से आप थे, जदयू में थे, फिर अचानक से आप इसमें आए, है ना, तो कहीं ना कहीं आपके प्रति लगता है आपको कि जनता में आक्रोश होगा?
देखिए, हम जदयू में थे, चूँकि हमारे बाबूजी थे तो उस आधार पे हम जदयू में थे और मुख्यमंत्री महोदय के साथ मेरे बहुत ही अच्छे घनिष्ठ संबंध थे। लेकिन जो मेरा सवाल सिर्फ मेरा नहीं था, ये उजियारपुर पूरे क्षेत्र की जनता का सवाल था कि जब पिताजी के द्वारा इतना काम किया गया, उनके द्वारा आश्वासन दिया गया, अगर वे नहीं रहे, मर गए, उस आधार पे भी हमें बनता था कि हमको पार्टी में एक सम्मान मिले। लेकिन जिस तरीके से पार्टी के अंदर एक साजिश के तहत किया गया,
मतलब मतलब आपका हाल भी गुप्तेश्वर पांडे जी वाला हो गया।
देखिए उस पर तो हम कुछ कहना नहीं चाहेंगे, लेकिन मेरा एक हक बनता था,
तो वादा तो उन उनसे भी किया था नीतीश जी ने।
ये हमें पता नहीं, लेकिन मेरा, हम अपनी बात करते हैं कि मेरा हक बनता था कि हमें मिले और हमने काम करके दिखाया था। हमने जो यहाँ संगठन बनाया वो पूरे बिहार में ऐसा संगठन कहीं पे नहीं था। ये सिर्फ मेरा आक्रोश नहीं है, ये यहाँ उजियारपुर जनता, यहाँ क्षेत्र की जनता का आक्रोश है और जनता के आक्रोश का सम्मान करते हुए सभी लोग के आग्रह पे हमने उपेंद्र कुशवाहा जी की पार्टी से सिंबल लिया है और हमें विश्वास है यहाँ की जनता वो जो आला कमान के द्वारा जो, जो एक आदेश फतवा जारी होता है कि हम फलाना को बाहरी को भेज दिए, इसको आप जिता दीजिए, उसका मुंह तोड़ जवाब देगी।
बिहार की राजनीति में जाति बहुत मायने रखता है, अंततः वोट जो है वो जातिवाद पर सिमट के रह जाता है। तो आपको लगता है कि जो कुशवाहा बहुल समाज है वो आपको अपना प्रतिनिधि चुनेगा?
ये पहली बार उजियारपुर के चुनाव में एक ऐतिहासिक चुनाव होगा जहां पे लोग पार्टी से ऊपर उठकर और जाति से ऊपर उठकर हमको वोट करने जा रहे हैं। ये बहुत ही अनोखा चुनाव होगा और आप सभी लोग साक्षी होंगे इस चुनाव के रिजल्ट का कि हर हालत में लोग यहाँ पार्टी से ऊपर उठकर और जाति से ऊपर उठकर हमें वोट कर रहे हैं।
क्या लगता है तेज प्रताप यादव जिस तरह से तेज रफ्तार तेजस्वी सरकार की बात करते हैं तो क्या साबित करना चाहते हैं, जबकि एक तरफ सबका शासन है, एक तरफ सुशासन है, है ना? तो जो आपकी पार्टी है रालोसपा, उसका क्या मोटो है, क्या करना चाहती है पार्टी?
देखिए, अभी जो हम चुनाव में आए हैं तो मेरा एक ही मुद्दा यहाँ पे है कि हर हालत में जो दोनों बाहरी उम्मीदवार हैं, बाहरी उम्मीदवार को यहाँ से भगाना और एक स्थानीय को लाना, ये मेरा मोन मेन जो यहाँ पे चुनाव का मुद्दा है।
यानी आप क्षेत्र के विकास के लिए कटिबद्ध हैं।
हर हालत में हम क्षेत्र के लिए कटिबद्ध हैं, यहाँ की जनता के लिए कटिबद्ध हैं और लोगों से वादा कर रहे हैं कि आप जो जितना हमसे उम्मीद करते हैं, आपकी उम्मीद पे हम जरूर खरा उतरेंगे।
आपको लगता है कि सड़क बनाना, रोड बनाना, नाली बनाना चाहिए, सारे काम जो हैं ये विकास के सारे मापदंडों पर खरा उतरता है ये सब चीज़, या और कुछ भी होना जरूरी है शहर के लिए?
देखिए, जो हमें अगर मौका मिलता है, बहुत सारे सपने हमारे हैं और मेरा एक काम करने का तरीका है। अब देखिए इस क्षेत्र में जो सड़कों की क्या हालत, कितनी जर्जर हालत में है यहाँ। यहाँ विधायक जी चूँकि काम नहीं कर सकते हैं, वो इस क्षेत्र के हैं नहीं, वो उनको सेंटिमेंट नहीं हो सकता, लगाव नहीं हो सकता है क्षेत्र से। अब हम यहाँ के इस क्षेत्र का बेटा हैं, तो जब भी हम क्षेत्र से गुजरेंगे तो हमको दर्द होगा कि भाई यहाँ हिचकोला खा रहा है गाड़ी। हर हाथ में हम बनाने का काम करेंगे, ये बाहरी लोग कभी नहीं कर सकते और ये मैं करके दिखाऊंगा। अगर हमें मौका मिलता है तो इस पाँच वर्षों में एक एक सड़क बनाने का काम करेंगे। साथ ही साथ ये किसानों का क्षेत्र रहा है, बाबूजी का बहुत ही लगाव किसानों से रहा है। हमने एक बृहद बाजार समिति का सपना देखा है जिसमें कि फूड प्रोसेसिंग यूनिट होगा, उसकी स्टोरेज की व्यवस्था होगी, महिलाओं के लिए महिला थाना की व्यवस्था हम यहाँ पे करना चाहते हैं, छात्र छात्र छात्राओं के लिए एक फ्री वाईफाई सेंटर हर एक पंचायत में हम करेंगे। तो ये सारे काम हैं जो हमें करने हैं। जो उद्योग के यहाँ पे एक भी उद्योग नहीं है, जैसे देवखाल चौर में है, वहाँ पे बहुत सारा ज़मीन जो सरकारी ज़मीन है, मेडिकल कॉलेज की स्थापना वहाँ पे होनी थी, लेकिन एक साजिश के तहत यहाँ पे चूँकि यहाँ पे स्थानीय विधायक नहीं थे तो उसके कारण यहाँ से स्थान बदल दिया गया। अगर वहाँ पे अभी जगह है, सरकारी ज़मीन है, वहाँ पे हम कृषि विश्वविद्यालय खोलेंगे, वहाँ पे राष्ट्रीय स्तर का जो मत्स्य अनुसंधान केंद्र होता है वो खोलेंगे, वहाँ पे उद्योग लगाने की कोशिश करेंगे और लगाएंगे। हम उद्योग लगाएंगे तो यहाँ के स्थानीय हमारे जो बेरोजगार लोग हैं, हमारे युवा हैं, हमारे साथी हैं, उन सभी लोगों को रोजगार भी मिलेगा।
आपका एकेडमिक क्वालिफिकेशन तो बहुत अच्छा है, जैसा कि मैंने सुना आप खुद बीटेक हैं और तमाम देश विदेश की भी यात्रा आपने किया है, तो आपको क्या लगता है कि आपने जो बाहर सीखा है, इंडिया से बाहर जिस तरह का कल्चर आपने देखा है, तो उस तरह का कल्चर क्या आप चाहते हैं कि यहाँ भी उस तरह का व्यवस्था होना चाहिए?
नहीं, बिल्कुल निश्चित रूप से जो बाहर जाने से कुछ सीख मिलती है, कहीं भी कोई काम करते हैं एक सीख मिलती है, उस सीख का फायदा काम करने में होता है। हमने जो अभी बाजार समिति की बात की है तो बहुत ही कम लैंड में एक बहुत ही उन्नत बाजार समिति बनाया जा, जा सकता है। तो वो सब हमारे पास कॉन्सेप्ट हैं जो हम बनाना चाहेंगे। बाहर के लोग काफ़ी पंक्चुअल होते हैं, टाइम पे सब कुछ करना पसंद करते हैं, सच्चे होते हैं, झूठ नहीं बोलते हैं। तो उस सारी चीज़ जो हमारे दिमाग में है उस तरह का इम्प्लीमेंट हम अपने क्षेत्र में भी करेंगे और विकास करके एक कीर्तिमान हम बनाना चाहते हैं जो लोग यहाँ की जनता हम पे गर्व करेगी कि मेरा बेटा ऐसा है।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए।